Hey everybody, welcome to Coding Scenes. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे अपने application में नेविगेट कर सकते हैं Programmatically, यानी कि बेसिकली हम यहाँ पे लिंक या नेवलिंक यूज़ नहीं करना चाहते, हम कुछ प्रोग्राम या कोड लिखकर नेविगेट करना चाहते हैं, राइट। सो कभी-कभी होती है राइट ज़रूरत है, जैसे कि आप फेच कर रहे हो या आप पोस्ट कर रहे हो, उसके बाद आप उस पेज से निकल जाना चाहते हो राइट, बिना यूज़र इंटरेक्शन के, तो कैसे करेंगे। और आपको याद होगा पिछले वीडियो में हमने नेस्टेड navigation देखा था। नेस्टेड navigation में हमने ये देखा था कि कैसे आप बेसिकली आप एक नेस्टेड राउट बना सकते हो एक कंपोनेंट के अंदर, यानी ऑलरेडी एक पेज लोड हो रही है राउट यूज़ करके और आप उसके अंदर नेस्टेड राउट ऐड कर रहे हो। एग्जांपल के लिए प्रोडक्ट डिटेल्स, राइट। सो आप देख रहे हो यहाँ पे कितने राउट्स हैं, एक, ठीक है, दो, और मैंने एक और ऐड कर दिया तीन। सो बेसिकली मैंने क्या किया है कि यहाँ पर पहले से पिछले वीडियो में हमने रीड कमेंट्स किया था, मैंने यहाँ पे ऐड कमेंट्स किया, ठीक है, एक और लिंक ऐड किया और मैं यहाँ पर एक कंपोनेंट क्रिएट किया जिसका नाम है ऐड कमेंट्स। इसमें कुछ नहीं, सिंपल सा टेक्स्ट एरिया है, button है और एक हैंडलर है। मैंने यहाँ पे क्या किया है, प्रोडक्ट डिटेल्स पे ही यहाँ पे एक और एक और लिंक ऐड किया और मैं यहाँ पे बोल रहा कि अगर कोई ऐड कमेंट्स पे क्लिक करता है तो मेरा जो करंट राउट है उसके बाद स्लैश ऐड कमेंट ऐड हो जाए, और फिर मुझे जब वो ऐड होगा तो कुछ ना कुछ राउट मैच करेगा, तब मैं ऐड कमेंट्स देखना चाहता हूँ। यानी कि यहाँ पर बेसिकली आप ऐसे देखिए, अगर मैंने रीड कमेंट देखा तो रीड कमेंट्स, और let's say मैं ऐड कमेंट देखता हूँ तो ऐड कमेंट का ऐसा आना चाहिए, ठीक है। और मैं यहाँ पे ऐड करके मैं पीछे जाना चाहता हूँ, ठीक है, तो ये कैसे होगा इस पेज पे वापस। तो यानी कि आपको समझ में आ गया कि मैंने यहाँ पे क्या किया है। पहले से जो किया तो उसमें बस एक ही चीज़ ऐड किया जिसका नाम है ऐड कमेंट्स, एक नया लिंक और एक नया राउट। तो यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ कि जब मैं इस पे जाऊँ, यानी कि ऐड कमेंट्स पे जाऊँ, तो ऐड करने के बाद मैं पीछे आना चाहता हूँ। पहले तो मैं ये ट्राई करूँगा ऐड बटन क्लिक करके पीछे आने के लिए। तो इसके लिए जो यूज़ करने वाले हैं आपको पता है, इसके लिए हम यूज़ करने वाले useHistory, ये हुक है और हमें इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, import something from React router DOM, और इसका नाम है क्या है, इसको जूम कर लेते हैं थोड़ा, useHistory, ठीक है। इस हुक को कॉल करेंगे यहाँ पर और let's say मैं history नाम का वेरिएबल बना रहा, इस पे मैं useHistory कॉल कर रहा। अब useHistory क्या रिटर्न करेगा, सिंपल से यहाँ पे कंसोल लॉग करके देखते हैं। बेसिकली एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा जिसपे आपका एक कंप्लीट, पहले तो यहाँ देख लेते हैं, तो ये देखिए अपने पास एक्शन है, ब्लॉक है, क्रिएट एच आर एफ है, गो है, गो बैक है, बहुत सारा मेथड्स है, राइट। यहाँ पे पुश भी है। तो बेसिकली एक कंप्लीट ऑब्जेक्ट जो रिलेटेड टू आपका navigation आपको useHistory पे मिलता है। यानी अगर आपको बैक एंड फोर्थ नेविगेट करना है Programmatically, या फिर आपको एक नया पेज लोड करना है इसके बाद, तो ये सारा चीज़ आप useHistory की हेल्प से कर सकते हो। यानी कि ये ऑब्जेक्ट जो है कंप्लीट आपका जो history का इंस्टेंस है उसको एक्सेस दे देता है या उसका एक्सेस आपको मिल जाता है, ठीक है। यानी कि बेसिकली ये हम history पे तो कर पाते हैं। जैसे ये देखिए, मैं अपने एरो यूज़ करके जो navigation है यहाँ पे मेरे browser का, उसको यूज़ करके मैं आगे पीछे या फिर कहीं पे भी जा रहा, राइट। तो ये कैसे हो रहा है, यानी कहीं ना कहीं एक history मेंटेन हो रही है जिस पे पता है कि मैं पहले कहाँ था अभी कहाँ हूँ, राइट। तो उसका एक्सेस मिल जाता है। और आप देख रहे हो यहाँ पे सेम है, go forward, go back, go right, push, replace. तो बेसिकली कैसा है, ऐसा समझे कि अपना जो application है कुछ ऐसा काम करता है, यानी कि पहला page लोड हुआ, ठीक है, let's say इसका नाम है ए, page नंबर ए, एक और आपने यूज़ किया, ऐड किया, तो ये और एक इसके ऊपर ऐड हुआ page बी, एक और ऐड हुआ page सी, तो ये एक के ऊपर एक के ऊपर ऐड होते जाता है, है ना, ये चीज़। और यही क्या होता है, आप इस पे जंप करते हो, फिर इस पे से इस पे जंप करते हो, चाहे तो आप फिर से इस, इस पे आगे जाते हो या फॉरवर्ड जाते हो, या बेसिकली रिप्लेस करते हो, यानी कि आप बोल रहे हो कि इस पे से इसका history मिटा देंगे, यानी कि अब जो आप लोड कर रहे हो इसके जगह पे कर रहे हो, इसके ऊपर नहीं, यानी कि बेसिकली stack है। यानी कि बेसिकली अगर आप इस कंटेनर समझो तो जब भी आप page ऐड यूज़ करते हो navigation से या कुछ, तो इसके ऊपर page ऐड होते जाती है, ये ऐड होते जाता है, राइट। इसी में आप navigation से बैक एंड फोर्थ ऊपर नीचे करते रहते हो। अब चाहे तो ऐसा हो कि आप कुछ नया page लोड करना चाहते हो, ठीक है, तो इसके ऊपर और एक page आएगा, है ना। और चाहे तो अगर रिप्लेस करना चाहते हो तो आप इसी के जगह एक और page, यानी कि इस history में ये था ऐसा नहीं आएगा, यानी अगर आप एक पीछे और एक आगे आए वापस तो आपको जो उस समय रिप्लेस किया था वही page मिलेगा, यानी कि बेसिकली कंप्लीट navigation से हम डील कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ है, आप चाहे तो history पे ऑन कमेंट पे आपने जैसा देखा history डॉट आप गो बैक भी कर सकते हो, इससे भी हो जाएगा, ठीक है। अगर मैंने इसको क्लिक किया तो क्या होगा देख लेते हैं, इस पर रिफ्रेश करूँगा, प्रोडक्ट्स पे गया, मोबाइल पे गया, ऐड कमेंट्स पे गया और ऐड करूँगा तो देखो मैं वापस आ जाता हूँ। दूसरा क्या है, दूसरा आपको चाहिए एक पैरामीटर का इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे देखो आप लोकेशन मिलेगी एक ऑब्जेक्ट, इसके ऊपर आपका पाथ नेम है, राइट, ये प्रोडक्ट स्लैश पी वन ये चीज़, राइट। और अगर मैं इसको ऐड कमेंट पे जाऊँ तो यहाँ पे भी आपको सेम मिलेगा क्योंकि उसका ही पार्ट था। तो यहाँ पे अभी मैं किसके ऊपर हूँ, प्रोडक्ट स्लैश पी वन, और ये मुझे बार बार क्यों दिख रहा है, इसका रीज़न ये है क्योंकि ये सारा कंपोनेंट किस पे अटैच है, प्रोडक्ट डिटेल का ही पार्ट है, राइट। इसलिए पहले तो एक काम करते हैं, ये जो ऐसा दिख रहा है ना इसको थोड़ा ऑप्टिमाइज़ करते हैं। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक की बना लूँगा const let's say dummy detail, ठीक है, ऐसे करके ये इसका की क्या रहेगा, let's say P one, ठीक है। पी वन पे मुझे क्या दिखाना है, यहाँ पे लोड कर लेते हैं, तो पी वन पे मुझे ये मैसेज दिखाना है, राइट। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। उसके बाद पी टू पे क्या करना है, ये मैसेज दिखाना है, इससे अपने को if check नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। और मैं पी थ्री पे ये करना चाहता हूँ, ये अब मैं यहाँ पे इसको यूज़ करके इफ़ चेक हटा सकता हूँ, यानी कि मैं क्या करूँगा, ये पूरा पैराग्राफ हटा दूँगा, ये पूरा हटा दूँगा, ठीक है, ये मैसेज भी यहाँ से यहाँ तक, और मैं यहाँ पे बस चेक करूँगा प्रोडक्ट आईडी क्या आ रहा है, ठीक है, यानी कि मैं डमी ऑब्जेक्ट डिटेल्स यूज़ करूँगा और इसके ऊपर पी वन पास कर दूँगा, सॉरी प्रोडक्ट, जिस पे मेरा प्रोडक्ट आईडी आ रहा है। अब आप देखोगे एग्जैक्टली ऐसे काम करेगा अगर मैं इस पे जाऊँ तो, right. This is about mobile. तो मैंने थोड़ा ऑप्टिमाइज़ कर दिया इस मल्टीपल if हटाकर, थोड़ा बड़ा दिख रहा था, राइट, तो मैंने छोटा कर दिया इस ऑब्जेक्ट को यूज़ करके। अब जो की मैच करेगा उसके रिस्पेक्टिव वैल्यू आ जाएगी, तो मैंने इफ़ हटा दिया। अब दूसरा चीज़ क्या है, यहाँ पे मैं क्या बात कर रहा था, पीछे आने का तरीका, राइट। तो यहाँ पर गो बैक let's say use करने का एक तरीका है, नहीं तो आप और भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे let's say आप वापस यूज़ मैच जो sorry use route match use कर सकते हो, राइट, और यहाँ पे इसको कॉल कर सकते हो कॉन्स्ट, यहाँ पे मैच, और आपको यह यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसको हम देखेंगे अगर आप इस हुक को कॉल करोगे तो। सो let's say मैं यहाँ पे कंसोल लॉग करता हूँ मैच, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या देखोगे, रिफ्रेश, ठीक है। अगर मोबाइल पे जाता हूँ एड कमेंट पे तो आप देखोगे कि ये जो मैच लोड हो रहा है इसके अंदर पैरम्स है ये, या फिर आप अल्टरनेट क्या यूज़ कर सकते हो, यूज़ पैरम्स। तो let's say यहाँ पर ये हटाकर मैं यूज़ पैरम्स यूज़ करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर भी मैं यूज़ पैरम्स, ठीक है, और यहाँ पर पैरम्स। अब मैं अगर पैरम्स प्रिंट करूँ तो मुझे पता है एग्जैक्टली जो पैरम्स की डिटेल है वही मिलेगी, राइट। सो ये देखिए प्रोडक्ट आईडी। अब मैं क्या करूँगा, इस प्रोडक्ट आईडी को यूज़ करूँगा। अब let's say आपको गो बैक यूज़ नहीं करना, ठीक है, आप यहाँ पे history sorry history dot push और स्टैक के ऊपर, यानी कि बेसिकली एक आप समझ सकते हो स्क्रीन के ऊपर एक नया पेज ऐड करना चाहते हो, ठीक है। सो यहाँ पे मैं डायनेमिक ऐड करूँगा, तो अपने को यहाँ पे क्या आएगा, जाहिर सी बात है स्लैश प्रोडक्ट, तो स्लैश प्रोडक्ट, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या कर रहे हो, स्लैश प्रोडक्ट के ऊपर ये स्लैश प्रोडक्ट यहाँ पे आएगा, स्लैश प्रोडक्ट, राइट, यही चीज़ है ना, प्रोडक्ट्स। इसके बाद आपका क्या स्लैश यहाँ पे आपका आएगा प्रोडक्ट आईडी, यानी कि आपका पैरम्स के ऊपर प्रोडक्ट आईडी, राइट, ये चीज़ है। और एग्जैक्टली मैच करो यही चीज़ है। अगर मैं अब यहाँ पे ऐड करूँगा, आप ये देखो वापस पीछे चले जाओगे, राइट। तो इस बार पीछे नहीं जा रहे हो, एक नया पेज ऐड हो रहा, राइट, इसके ऊपर। इवन दो पेज एग्जिस्ट करता था, यानी कि ऑलरेडी let's say ऐसा एक पेज ये था, तो इसके ऊपर और एक ऐड हो रहा है। इवन दो ये देखो आप यहाँ से गो बैक करना चाहते हो तो गो बैक आ जाएगा, यहाँ पे और पुश करोगे तो पुश करोगे तो क्या ये वाला पेज और एक ऊपर ऐड हो जाएगा, यानी कि बेसिकली काइंड ऑफ ऐसा समझो स्टैक के ऊपर कुछ चीज़ें रख रहे हो, है ना। तो ऐसा है कुछ यहाँ पर। तो आपने देखा कि कैसे हम history यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो।
अल्टरनेट आप रिप्लेस यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली रिप्लेस क्या करेगा, लेट्स से आपका जो स्टैक पे ये पेज लोड है, राइट, तो इसके जगह पे लोड कर देगा, ये नया ऐड नहीं करेगा इसके ऊपर पुश, राइट। सो बेसिकली जो आपका करंट पेज ओपन है उसकी, उसको हटाकर वहीं पर एक नया पेज ऐड करेगा। तो कुछ ऐसा यहाँ पे ये हो रहा है। तो हमने क्या देखा, बेसिकली useHistory का यूज़ केस यहाँ पर, और इसको आप यूज़ करके नेविगेट कर सकते हो Programmatically. इसके लिए आपको लिंक पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बारे में और भी आप एक्सप्लोर कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा पढ़ना है तो, और इससे आपकी थोड़ी नॉलेज बढ़ेगी, और मैं भी एक्सप्लोर कर रहा हूँ। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much, bye bye.